मेरा नाम है स्वाती और आज हम सब लोग बिस्कुस करने वाले हैं इंडेक्स मैच कैसे यूज करते हैं मैं आपको बताना चाहती हूं कि हमने एस लुक अड़ यूज करा था बट उसमें जो हमारा फॉर्मूला है वह बहुत ब्लेंदी हो जाता है उसी के जगह पे हम अपना इंडेक्स मैच यूज करते हैं जो की शॉर्ट फॉर्मूला है स्टार्ट करते हैं इसी के साथ जैसे कि इंडेक्स का बट क्या होता है जब हमारे पास अरे की अकॉर्डिंग रोका नंबर ये फिर कॉलम का नंबर हमें बताना होता है त weight然后 यूज करते हैं इंडेक्स लगाया टैप किया अरे देंगे उसsemb investigators इंट कमा और जिस रो का हमें देखना है हम उस नमबर देंगे and जिस कॉलम का हम देखना चाहते हैं उस कॉलम का झाल नमबर देंगे and SHIFT के साथ ब्रैक्त पॉप and END थैं तो कुछ इस तरीके से हम अपना जो index match का formula है वो लगा के अपना जो भी column number या जो भी row number निकालना चाहते है वो निकाल सकते हैं सेम इसी तरीके से match है हमारा match का काम क्या होता है हमारी position बताता है हमने match का formula लगा दिया look up value देंगे जिसका हमें देखना है position उसके बाद look up array देंगे विवो इसके according हमारा second position पे जैसे कि आप देख सकते हैं विवो हमारा second number पे ही है तो इसने क्या कर रहा है position देदी है यह पर अब जैसे हम विवो लादेंगे तो इसकी जगा पर पोजिशन आज़ेगी तो match आपको समझ में भी आगया होगा कि match अपने आपी position को भी change कर लेता है तो कुछ इस तरीके से हम index और match को बना के आपको formula बना के देंगे जिसके according आप अपना data निकाल सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं इस table में हमने name के according serial number निकाला है जैसे कि मैं serial number दे दूंगी पूरा लॉग करेंगे इसको एक बार comma match उसके बार look up array है हमारा वो था है जिसके according मुझे निकालना है तीन बार इसको लॉग करा, comma look up array हमारा वो है जिसके according हम निकाल रहे हैं वो select कर लेंगे एक बार लॉग करना है comma zero bracket of comma zero तो कि इस तरीके से हम direct ही निकाल सकते हैं जैसे कि H look up and V look up choose जो हमने लगाया था वो formula बहुत lengthy जाया था हमें number डालने पट रहे थे एक बार और पता देते हैं हम आपको दुबारा से सबसे पहले हमें index लगाना है array जो हम निकालना चाहते है जैसे मुझे निकालना है इस बार लॉग किया match लगाएंगे मैस लगाने के बाद look up value दे दी हमने उसकी तीन बार वो लॉग हो जाहेगी comma look up array दे देंगे इसमें से मुझे निकालना है comma zero shift के साथ bracket of comma zero तो कुछ इस तरीके से हम अपने formula को use करेंगे अगर आपको free computer course करना चाहते हैं तो हमारी वीडियो की description में mobile कर लिंक आपको दिया गया है mobile application कर लिंक आपको mobile application कर लिंक डाउनलोड कर सकते हैं आप with valid certificate के साथ and video subscribe करना ना भूले हमें नीचे comment section में बताएं वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करें कृपिया चानल को subscribe करें धन्यवाद